जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 7 जून और 8 जून 2023 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किन ग्रहों की युति होगी और उससे जो योग बनेगा उसका प्रभाव भी किस तरह से होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले इन दो दिनों में होने वाले ग्रहों के बदलाव के बारे में बात कर लेते हैं। 7 जून का जो दिन है ये बुधवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि जिसको विनायक चतुर्थी कहते हैं। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा जो कि एक शुभ नक्षत्र है और ब्रह्म नाम का योग बनेगा। ये योग बेहद शुभ माना जाता है किसी भी नए कार्य की शुरुआत के लिए, शुभ कार्यों के लिए। और चंद्रमा मकर राशि में है, शनि की राशि में, सूर्य वृषभ राशि रोहिणी नक्षत्र में। अब इस दिन एक ग्रह का राशि परिवर्तन भी है जो कि बुध हैं। बुध मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। वहां पहले से सूर्य मौजूद हैं, तो सूर्य के साथ बुध की युति से बुधादित्य राजयोग बनेगा जो काफी शुभ ये योग रहेगा और ये 7 जून से ही बनने वाला है। अब 8 जून का दिन, तो ये दिन गुरुवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि, श्रवण नक्षत्र है, इंद्र नाम का योग बना हुआ है। ये योग भी बेहद शुभ योग माना जाता है किसी भी शुभ कार्य के लिए। और चंद्रमा मकर राशि में ही विराजमान है, सूर्य वृषभ राशि में है, रोहिणी नक्षत्र में। लेकिन शाम को रोहिणी नक्षत्र से सूर्य का परिवर्तन मृगशिरा नक्षत्र में हो जाएगा, यानी नक्षत्र बदल जाएगा और इस दिन रवि योग भी बनेगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे ये दिन आपके लिए कैसा होने वाला है, इन दो दिनों में क्या कुछ खास रहेगा, क्या शुभ रंग रहेगा, क्या शुभ समय रहेगा इन दो दिनों में आपके लिए, और आपके हर एक चीज़ में किस तरह के बदलाव होंगे। तो पहले बात करेंगे 7 जून। 7 जून का दिन कैसे बदलाव लेकर आया है। तो एक तो इस दिन सूर्य का राशि परिवर्तन, बुध का राशि परिवर्तन है ही, तो बुधादित्य राजयोग बन जाएगा इस दिन। इसके अलावा ये स्वास्थ्य के मामले में दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। आज इस राशि के लोगों को प्रभावशाली लोगों का सहयोग प्राप्त हो सकता है जो आपके उत्साह को दोगुना कर देगा। आपके अंदर आज कामकाज को लेकर काफ़ी तेजी देखने को मिलेगी क्योंकि एनर्जी भरपूर होगी और उस एनर्जी का आप इस्तेमाल भी करेंगे, अपने काम को पूरा करने की तरफ करेंगे, अपने काम को पूरा करने की हर संभव कोशिश आज आप कर पाएंगे। आज के दिन घर में किसी इलेक्ट्रॉनिक का सामान के खराब हो जाने का भी ऐसा संकेत मिल रहा है जो आपको धन खर्च करा सकता है।
घर में उल्लास का माहौल रहेगा जो हर तरह के तनाव को दूर करने का प्रयास करेगा। पारिवारिक स्थितियां आज काफ़ी अच्छी दिख रही हैं। परिवार के बीच अच्छी बॉन्डिंग भी रहेगी, परिवार का माहौल भी सुखद रहेगा। और इसमें आज परिवार की चीज़ों में या परिवार के कार्यों में, घर परिवार से जुड़े कामों में आज आपकी पूरी सहभागिता रहने वाली है। एक काम आपको ज़रूर करना है, कोई भी चीज़ें अगर आपके घर परिवार में होती हैं तो खाली आपको मूक दर्शन नहीं बनकर रहना है, अपना हाथ ज़रूर बटाना है। कामकाज में आपको शाम तक, इस दिन शाम तक काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। और आपका व्यक्तित्व ऐसा है कि ज़्यादा लोगों से मिलना आपको पसंद होता है। काफ़ी मिल मेल जोल वाले जातक इस तुला राशि के माने जाते हैं। साथ में अपने लिए भी आप वक्त निकालेंगे, लोगों से मिलना जुलना आपके लिए अच्छा रहेगा और पर्याप्त समय भी आपको मिल पाएगा अपने लिए, अपने लिए कुछ करने के लिए। प्रेम जीवन के मामले में आज का दिन मैं बहुत अच्छा कह सकती हूँ कि ये दिन बहुत उत्तम रहने वाला है। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक रहेगा, वैवाहिक जीवन भी आपका अच्छा रहेगा। जीवन साथी की तरफ से आज कुछ खास भी आपको देखने को मिल सकता है। अब इस दिन बुध का राशि परिवर्तन है और बुध आने वाले हैं वृषभ राशि में, जो शुक्र की ही दूसरी राशि है, आपकी अष्टम भाव में। अष्टम भाव में बदलावों का भाव, बदलाव आपको देखने को जरूर मिलेंगे यहाँ बुधादित्य राजयोग के द्वारा। वैवाहिक लोगों को और साथ में शिक्षा के क्षेत्र में ज़्यादा बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो भी जातक किसी कोई आर्टिस्ट हैं या किसी कलात्मक फील्ड से जुड़े हैं, ऐसी किसी चीज़ से जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए ये समय बहुत उत्तम रहने वाला है। सूर्य जहां एक तरफ आपको चमकाने का कार्य करेंगे, वहीं शुक्र की राशि में ऐसी चीज़ें आपके लिए ज़्यादा अच्छी रहेंगी। कोई आप आर्ट के फील्ड से हैं, कलात्मक फील्ड से हैं, आप लेखक हैं, आप मीडिया के क्षेत्र से हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। अगर मैं बात करूं शुभ रंग की, तो इस दिन आपके लिए वाइट कलर बहुत शुभ रहने वाला है। ये आपके अंदर आकर्षण को बढ़ाने वाला होगा और साथ ही शाम को छः बजे के बाद का समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप इस समय में कोई कार्य करते हैं तो वो अच्छे बेनिफिट देने वाला आपके लिए रहेगा। अब चलिए 8 जून की बात कर लेते हैं। 8 जून का दिन आपके लिए कैसा होने वाला है। तो यहाँ मकर राशि के जो चंद्रमा है, ये चीज़ों के बारे में आप ज़्यादा सोचेंगे। किसी भी काम को आप करते हैं या कहीं भी आप जाते हैं तो उस चीज़ के बारे में बहुत अधिक चिंता आप कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा सोच सकते हैं। तो आपकी इच्छा के तरीके से चीज़ें नहीं चलती हैं, उनको वैसे ही चलना है जैसे वो चलेंगी। आपको बस अपने जीवन के सकारात्मक पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता होगी। अपने आसपास के वातावरण को देखकर आप चीज़ों को जज कर पाएंगे। आसपास के लोग काफ़ी प्रभावित भी रहेंगे और कई तरह के सकारात्मक रिजल्ट भी आपको मिलेंगे। कुछ आध्यात्मिक चीज़ों से आप जुड़ सकते हैं जो दिव्य प्रभाव देने वाले होंगे। आज का दिन काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है आपके लिए। आप काफ़ी अच्छे मूड में भी रहेंगे और अच्छे मूड में रहेंगे तो अपने हर एक चीज़ पर ध्यान भी दे पाएंगे। नेतृत्व क्षमता आपकी बेहद अच्छी होगी, जिसकी वजह से करियर में वृद्धि का योग है। आप एक साथ बहुत से काम करेंगे तो आज का दिन काफ़ी व्यस्तता भरा रहेगा, यानी एक साथ कई कामों से आज आप जुड़ सकते हैं और अपनी क्षमताओं का प्रयोग, पूरा प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने काम का मज़ा तो लेंगे ही लेंगे और आपका कार्य प्रदर्शन भी अच्छा रहेगा। आप तकनीकी ज्ञान प्राप्त करने के लिए भी काफ़ी अग्रसर होंगे। तकनीकी ज्ञान भी अच्छे तरीके से पास कर पाएंगे, आप प्राप्त कर पाएंगे। और आर्थिक मामले अच्छे हैं। कोई निवेश की चीज़ें भी सामने आ सकती हैं कि कहीं पर आप निवेश करना चाह रहे हो, तो जो अगर आप निवेश करते हैं तब भी आपको सोच समझ कर किसी भी तरह का निवेश करना होगा। आ, कोई भी तरह का जल्दबाजी में कार्य करना नुकसानदेह हो सकता है। इस दिन सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन है। सूर्य का नक्षत्र परिवर्तन मौसमी बदलाव भी लेकर आएगा और कई और भी बदलाव लेकर आएगा। प्रेम जीवन के मामले में इस दिन थोड़ी सावधानी आपको बरतनी है। थोड़ी मुश्किलें आ सकती हैं, नोकझोंक हो सकती है, आपका साथी कहीं दूर जा सकता है, शहर से बाहर जा सकता है, तो चिंता ना हो, संबंध आपके अच्छे रहेंगे। और साथ ही कुछ नई चीज़ें, नए काम करने का मौका भी आपको मिल सकता है। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक है। अगर बात करें शिक्षा की, तो शिक्षा के क्षेत्र में ठीक ठाक समय रहेगा। ऐसे कोई बहुत बड़े बदलाव नहीं दिखाई दे रहे हैं। शुभ रंग की बात करें तो व्हाइट कलर ही इस दिन के लिए भी शुभ है आपके लिए और समय शाम का समय आपके लिए सबसे उपयुक्त है। अगर आप कोई महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए वक्त देख रहे हैं तो शाम का समय बेहद अच्छा रहेगा, तो उसका प्रयोग आप कर सकते हैं। अब बात करेंगे उपाय की कि क्या उपाय करना आपके लिए अच्छा रहेगा। तो शुक्रदेव के लिए को प्रसन्न करने के लिए माँ लक्ष्मी की उपासना करें। माँ लक्ष्मी को सफ़ेद पुष्प जरूर अर्पित करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।